हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel और स्वागत करता हूं आपका मैं आपके अपने YouTube channel prega hub में। दोस्तों, आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाली है कि आज की वीडियो में हम आपको यह बताने वाले हैं कि लड़का जो होता है वो गर्भ में किस साइड होता है और लड़के की हलचल आपको कितने महीने में महसूस होती है और जो आपका लड़का हो, बच्चा होता है वो कब आपको प्रेगनेंसी में, अगर लड़का है तो वो किस महीने में आपको किक मारता है। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाली है, वीडियो को ज़रा सा भी स्किप ना करें और एंड तक ज़रूर देखें। अगर आप चैनल पर नए आए हैं और आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके आपकी स्क्रीन पर सबसे पहले। और अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना कोई टाइम गवाए। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात कहना चाहूँगा कि हमारे चैनल का उद्देश्य किसी भी लिंग को बढ़ावा देना बिल्कुल नहीं है। लड़का हो या लड़की, दोनों ही हमारे लिए समान हैं और दोनों ही अपने माता-पिता के लिए समान होती हैं। हम दोनों में से किसी में भी भेदभाव नहीं करते हैं। ये वीडियो सिर्फ आपकी जो एकमात्र इच्छा होती है प्रेग्नेंट होने के बाद जानने की कि आपके घर में कौन सा लिंग पल रहा है, उसके लिए यह वीडियो बनाई जाती है। इनका गलत मतलब आप बिल्कुल भी ना निकालें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पहले तो हम आपको बताएंगे कि जो लड़के की हलचल है वो आपको किस महीने में देखने के लिए मिलती है या फिर महसूस करने के लिए मिलती है। दोस्तों, अगर प्रेगनेंसी के दौरान आपका जो चौथा या फिर पांचवा महीना होता है उसमें अगर आपको आपके पेट में हलचल महसूस होती है, थोड़ी सी भी हलचल आपको अगर महसूस होती है तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं 90% आपके एक गर्भ में लड़का पल रहा है। और अगर वही हलचल आपको तीसरे महीने में देखने के लिए मिलती है या फिर महसूस करने के लिए मिलती है तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आप एक बेबी गर्ल को कंसीव कर रही हैं, यानी कि आपके एक बेटी होने वाली है। और दोस्तों, अब हम बात करने वाले हैं नंबर दो कि गर्भ में लड़का किस साइड ज़्यादा रहता है।
तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो गर्भ में लड़का होता है वो आपके जो राइट साइड होता है उसमें ज़्यादा रहता है, ऐसा बोला जाता है, कई द्वारा यह बोला गया है कि अगर आपको आपके राइट साइड में ज़्यादा बेबी आपका रहता है तो यह एक बेबी बॉय होता है, और अगर वहीं आपकी लेफ़्ट साइड में आपका बेबी ज़्यादा रहता है तो यह एक बेबी गर्ल होती है। और दोस्तों जो तीसरी बात है कि लड़का कहाँ किक मारता है और लड़की कहाँ किक मारती है। अगर आपको बच्चे की किक आपकी पसलियों में देखने के लिए ज़्यादा मिलती है या फिर महसूस करने के लिए ज़्यादा मिलती है तो यह एक बेबी गर्ल होती है। अगर वहीं आपकी जो किक्स होती हैं बच्चे की वो आपको नाभि से नीचे महसूस होती हैं तो यह एक गर्भ में बेबी बॉय होता है। आई होप दोस्तों यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं ऐसी ही इम्पोर्टेंट जानकारी के साथ अगली वीडियो में। जब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।